ओशो ने कहा है कि लंबा जीवन की जगह जोर इस बात पे होना चाहिए कि जीवन गहरा हो। यदि मैं ध्यानपूर्ण ढंग से वर्तमान क्षण को आनंद लेते हुए 200 वर्ष तक जीऊं तो क्या इसमें कुछ खराबी है?
दो सौ ही क्यों, दो हज़ार साल जियो। लेकिन तुम्हारा प्रश्न ही बता रहा है, तुम वर्तमान क्षण में नहीं हो, तुम ध्यानपूर्ण भी नहीं हो और तुम गहरा जीवन भी नहीं जी रहे। वरना एक क्षण का जीवन भी अपने आप में पर्याप्त है, संतोषदायी है और भविष्य की आकांक्षा से मुक्त कर देता है। 200 साल तक जीना चाह रहे हो, इसका मतलब है अभी जीवन में तृप्ति नहीं है, कंटेंटमेंट नहीं है, गहराई नहीं है। उथले उथले 200 साल जियो कि 2000 साल कि 20000 साल, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आयु की लंबाई महत्वपूर्ण नहीं है, गहराई महत्वपूर्ण है। क्षण भर भी हम पूरा भभक कर जी लें। दीपक की ज्योति होती है ना, कभी टिमटिमाती सी जीती है और कभी भभक के लपट बन के। ओशो का कहना है लपट बनकर जियो। संपूर्णता, टोटलिटी, वह महत्वपूर्ण है। कितनी देर तक, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ययाति की कहानी सुनी ना, एक हज़ार साल तक ज़िंदा रहा, अपने बेटों की आयु कम करके स्वयं जीता रहा, जीता रहा, जीता रहा। लेकिन एक हज़ार साल बाद भी जब यमदूत आए, तब मन स्थिति वही की वही थी, अभी भी मरना नहीं चाहता था। तब तो यमदूतों ने कहा कि अब तो शर्म करो, तुम्हारे दस बेटे कुर्बान हो गए, अब चलना ही होगा, क्योंकि सिद्ध हो गया कि तुम में अक्कल नाम की चीज़ नहीं है। तुम्हें हज़ार साल में भी समझ में नहीं आया कि इस जीवन में जो तुम पा रहे हो वह पाने योग्य नहीं है। तुम निरर्थक के पीछे दौड़ रहे हो, सार्थक की जिज्ञासा ही नहीं जन्मी। तुम मूढ़ हो, इडियट। तुम एक लाख साल भी जियो तो इसी प्रकार से जियोगे। चलो वापस। ओशो ने जो कहा है वह बिल्कुल शत प्रतिशत सही है।
गुरुदेव, अगला प्रश्न है, गीता दर्शन में प्रकृति के तीन गुणों को समझाया गया है, पदार्थ, शक्ति और चेतना। ओशो कहते हैं प्रेम ही परमात्मा है। बताने की अनुकंपा करें कि ये चौथा तत्व प्रेम क्या है।
Love is attraction, just like gravitation.
जैसे पदार्थ के बीच में आकर्षण है, ठीक वैसे ही चेतना के बीच में भी आकर्षण है। पदार्थ के आकर्षण को हम गुरुत्वाकर्षण कहते हैं, ग्रेविटी कहते हैं। चैतन्य के बीच जो खिंचाव है, लगाव है, अपनत्व की भावना है, उसका नाम प्रेम है। संपूर्ण अस्तित्व उसी से बंधा हुआ है। ईसा मसीह ने तो कहा था गॉड इज लव. ओशो ने इस वचन को बिल्कुल पलट दिया, उन्होंने कहा लव इज गॉड. सुनने में लगता है दोनों एक सी बातें हैं, नहीं, एक सी बात नहीं है। ईसा मसीह का वचन कि परमात्मा प्रेम है, ऐसा लगता है कि परमात्मा के बहुत से गुण हैं, उनमें से एक गुण प्रेम भी है। गॉड इज लव आल्सो. कई क्वालिटीज होंगी उसकी, एक क्वालिटी प्रेमपूर्ण होना है। ओशो ने बात बिल्कुल पलट दी, उन्होंने कहा love is God, if you wish you can forget God, love is enough. प्रेम ही प्रभु है, तुम चाहो तो प्रभु शब्द भी छोड़ दो, कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन प्रेम न छूटे। प्रेम ही परमात्मा है। यह बिल्कुल अलग स्टेटमेंट हो गया। प्रेम पर जोर है। अगर तुम परमात्मा शब्द का उपयोग करना चाहते हो, आस्तिक धारणाएँ हैं तुम्हारी, तो ठीक, खूब अच्छे से समझ लो, जैसा तुमने बचपन में सुना, समझा, पढ़ा, लिखा, देखा, देवी देवताओं के कैलेंडर और मूर्तियाँ इत्यादि इत्यादि, वैसी परमात्मा की कोई धारणा है तुम्हारी तो वह भी गलत है। प्रेम ही परमात्मा है। तुम्हारा प्रेम पूर्ण होना, सारे जीवन के प्रति सम्मान भाव से भरे होना, यह दिव्यता है, यह भगवत्ता है।